नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। बिहार सरकार द्वारा महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए कई योजनाएं शुरू की गई है। महिलाओं के लिए कई लाभकारी योजना एक बड़ी योजना में शामिल है और उस योजना का नाम है मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना। यह योजना बिहार सरकार के महिला कल्याण विभाग के अंतर्गत आता है, जिसे सी एम नीतीश कुमार ने लॉन्च किया है। इस योजना के तहत कन्या के जन्म से लेकर उसके स्नातक करने तक प्रोत्साहन के तौर पर सरकार रुपए देती है, ताकि राज्य में बेटियों का उत्थान हो, उनका लालन पोषण अच्छे तरीके से हो, साथ ही उनके प्रारंभिक से लेकर उच्च शिक्षा में किसी तरह की आर्थिक समस्या न आए। बताते चले कि इस योजना के अंतर्गत जन्म से लेकर स्नातक करने तक में विभिन्न मदों के लिए राशि मिलती है। हालांकि जन्म के बाद शुरुआती दौर के योजना का लाभ उठाने के लिए आपको अपनी बेटी का पहले निबंधन कराना भी होता है। ऐसे में आज हम आपको शुरुआती निबंधन के प्रोसेस के बारे में इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, ताकि आपकी नवजात बच्चियों को भी यह लाभ मिल सके। यहाँ आपको सबसे पहले बता दें कि योजना के तहत कन्या के जन्म होने पर सरकार दो हजार रूपए देती है। एक साल पूरे होने पर और आधार पंजीयन कराने के बाद हजार रुपए मिलते हैं। कन्या के दो साल पूरे होने पर जरूरी वैक्सीन लेने के बाद दो हजार रुपए सरकार की तरफ से और मिलते हैं। इसके बाद पहली से दूसरी कक्षा में पढ़ने के दौरान छह सौ रुपए पोशाक के लिए मिलते हैं। क्लास थ्री से पाँच तक की पढ़ाई के दौरान पोशाक के लिए सात सौ रुपए प्रति वर्ष मिलते हैं। वर्ग छह में आठ वर्ग छह से आठ में पढ़ाई के दौरान पोशाक के लिए प्रति वर्ष हजार रुपए मिलते हैं। इसके साथ ही बच्ची को क्लास सेवन से बारहवीं तक के दौरान किशोरी स्वास्थ्य योजना के अंतर्गत सैनिटरी नैपकिन के लिए तीन सौ रुपए प्रति वर्ष मिलते हैं। साथ ही जब कन्या नौवीं क्लास में चली जाती है तो नौवीं से बारहवीं के दौरान पंद्रह सौ रुपए प्रति वर्ष पोशाक के लिए दिए जाते हैं। इसके साथ ही इंटर पास करने के बाद अविवाहित रहने पर पच्चीस हजार रुपए और ग्रेजुएशन पास करने पर अविवाहित और विवाहित सभी प्रकार की लड़कियों को पचास हजार प्रोत्साहन राशि बिहार सरकार की तरफ से दी जाती है। आपको अब कन्या उत्थान योजना के लिए बच्चे के जन्म से लेकर दो वर्ष तक की उम्र के लिए शुरुआती राशि का लाभ लेने के लिए ऑनलाइन प्रोसेस के बारे में बताते हैं। सबसे पहले आपको गूगल पर जाकर I C D S online dot B I H dot N I C dot in पर जाकर सर्च करना होगा। इसके बाद सबसे पहले वेबसाइट आंगन को ओपन कर ले। इसके बाद स्क्रीन पर आई सी डी एस की आधिकारिक वेबसाइट खुल जाएगी, जो कि समाज कल्याण विभाग के अंतर्गत आता है। यहाँ से आंगनबाड़ी से जुड़े लाभ के लिए अप्लाई होता है, लेकिन इसके नीचे ही कन्या उत्थान योजना महिला विकास निगम की वेबसाइट को अब जोड़ दिया गया है। अब आप यहाँ ऑनलाइन भरने का प्रपत्र के ऑप्शन पर क्लिक करें। क्लिक करते ही आपके सामने नया पेज खुलकर आ जाएगा, जिसमें योजना के अंतर्गत जन्म से लेकर दो साल तक की बच्ची के लिए आवेदन फॉर्म खुल जाएगा। इस ऑनलाइन फॉर्म में आपको जैसे जैसे पूछा जाएगा आप उसे भर दें, जैसे कि योजना को चुन लें, जिला का नाम, परियोजना अथवा प्रखंड को चुन लें, क्षेत्र के प्रकार में ग्रामीण या शहरी चुन लें, गाँव और पंचायत का नाम चुन लें। उसके बाद आपको अपना वार्ड चुन लेना है।
इन सबको भरने के बाद ठीक नीचे आपको व्यक्तिगत जानकारी भरनी होती है, जैसे कि बच्चे की माता का नाम, माता का आधार नंबर, आंगनबाड़ी केंद्र कोड संख्या, शिशु का नाम, पिता का नाम आदि भर देना है। उसके बाद आपको शिशु का जन्म निबंधन संख्या भरना है, जो कि जन्म लेते वक्त आंगनबाड़ी से बर्थ सर्टिफिकेट बनवाने पर आपको मिल जाता है। प्रसव की तारीख को भी वहां भरना है। इसके बाद अपनी कैटेगरी चुन ले। उसके बाद माता या पिता का मोबाइल नंबर वहां दर्ज कर दे, जो बैंक और आधार से लिंक होना चाहिए। इसके बाद आपको नीचे में बैंक का विवरण भरना होगा। आपका बैंक खाता बिहार में स्थित बैंक में होना चाहिए। वहां I F S C code डालकर बैंक का नाम चुन ले। आपको बता दें कि माता की मृत्यु होने की स्थिति में बच्चे के पिता का बैंक विवरण भर सकते हैं, जो कि नीचे ऑप्शन में दिया गया है। इतना करने के बाद आपको अब कुछ दस्तावेज भी अपलोड करना होगा। आप जे पी जी या फिर पी डी एफ फॉर्मेट में तीन सौ के बी तक में बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र अपलोड कर ले। उसके बाद मां के साथ बच्चे की तस्वीर को जे पी जी फॉर्मेट में दो सौ के बी तक में अपलोड करना होगा। इतना करने के बाद आप इसे सेव करने के लिए मूलभूत रिकॉर्ड को सेव कर ले। अब आपका फॉर्म पूरा हो गया है। इसके पूरा होते ही आपको यूजर I D और पासवर्ड मिल जाएगा, जिसे आप फॉर्म का स्टेटस चेक करने के लिए यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप खुद से घर बैठे अपने नवजात बच्चे के लिए दो साल तक की उम्र तक मिलने वाले लाभ को इस फॉर्म को भरकर उठा सकते हैं। आप चाहे तो आंगनबाड़ी के जरिए भी अप्लाई करवा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।